ये तो हम सभी जानते हैं कि बॉलिवुड स्टास खोद को फिट रखने के लिए क्या कुछ नहीं करते हैं लेकिन सिर्फ बॉलिवुड स्टास ही नहीं उनके फैमिली मेंबर्स भी खोद को फिट रखने में पीछे नहीं रहते हैं अब रितिक रोशन की बेहन सुनाइना रोशन को ही देख लीजिए। सुनाइना के लोग में drastic transformation देखने को मिलता है। आपको बता देख कि सुनाइना सर्वाइटल कैंसर से जूच चुकी है। बावजूद इसके उन्होंने खुद को fat से fit किया। सुनाइना ने एक सुनाइना को fit देख कर रितिक ने twitter पर अपनी खुर्शी जाहिर करते हुए लिखा था कि वे जानना चाहते हैं कि सुनाइना कैसे अपना वजन कम करने का प्लान किया। सुनाइना ने एक इंट्रेव्यू में बताया था कि with loss करने के बाद उन्हें best compliment भाई डुगू रितिक रुशन से मिला था। रितिक ने उन्हें देखते ही कहा था ये लड़की कौन है। ये सुनकर उनको जो फिल हुआ था वो शब्दों में बयान नहीं कर सकती थी। बस भाई की बात सुनकर उन्हें एक नई लाइफ मिली थी। सुनाइना कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से भी सर्वाइटल कैंसर था। कहा जाता है कि जब वो पिता के साथ फिल्म कुरेजी चार की शूटिंग में साथ काम कर रही थी तो उन्हें काफी ब्लीडिंग हुई थी। बाद में टेस्ट कराने पर पता चला कि उन्हें सर्वाइटल कैंसर है। कि मोध एरेपी के दौरान उनकी पूरे बाल जड़ गए थे। इसके चलते वो डिप्रेशन में भी चली गई थी। हालाकि अब वो पूरी तरह से उबढ़ चुकी है। सुनाइना डायरेक्शन की फिल्म में एक्टिव है। हालाकि वो एक किताब जो डैट विद लवगी लिख चुकी है। 46 साल की हो चुकी सुनाइना की अब तक दो शादिया हो चुकी है। सुनाइना की पहली शादी आशीश सोनी से हुई थी लेकिन साल 2000 में ही उनका तलाक हो गया। आशीश से सुनाइना की एक बेटी सुरानिका है। इसके बाद उन्होंने 2009 वे बिजनेसमेंट मोहन्दा डार से दूसर शादी के।